लेसन पढ़ रहे थे love across the salt desert, रेगिस-, नमक के रेगिस्तान के पार प्रेम। आपका हीरो आफ्ताब का बेटा जो था नजब, वो फातिमा से वादा करके आता है कि वो उसे वापस लेने जाएगा। तो देखते हैं आगे क्या होता है। Ever since his return to Khawda, जब से नजब अपने घर पे खावदा में आया है, Najab had been straining to get away. जो नजब है वो उस स्थान से जल्दी से जल्दी बचकर जाने में, वापस भाग जाने में के लिए बहुत ज़्यादा क्या है, चिंतित है। What was there, क्या ऐसा था अबाउट द रन, उस रन के रेगिस्तान के बारे में, that he did not know, जो उसे पता नहीं था। नजब सोचता है कि ऐसी क्या बात है जो वो उस रेगिस्तान के बारे में नहीं जानता। He could cross the Rann, वो उस रेगिस्तान को पार कर सकता है, इन द डे लाइट, दिन के उजाले में, लीव अलोन स्टारलाइट, रात के उजाले को तो छोड़ो। A thing none of his elders, ऐसा एक काम जो उसके किसी भी बड़े बुजुर्ग ने हैड डेयर टू do, कभी ऐसा करने की हिम्मत नहीं दिखाई। नजब ने सोचा कि वो उस रेगिस्तान को दिन में पार करेगा और ऐसा कर, आज तक उसके किसी भी बुजुर्ग ने, बड़े बुजुर्ग ने नहीं किया। एंड वन मॉर्निंग, और एक सुबह, आफ्ताब वाज वोकन अप, आफ्ताब को जगा दिया गया, बाय ए शाउट, एक आवाज़ के कारण, फ्रॉम जमन, जो किसने लगाई, जमन ने। तो जमन ने आवाज़ लगाई और उसको सुनकर आफ्ताब सुबह सुबह क्या हो गया, उठ गया। What does the old rogue want, अरे ये बूढ़ा दुष्ट आदमी चाहता क्या है, जमन के लिए आफ्ताब कहता है। ही मटर्ड, उसने बड़बड़ाते हुए कहा, रबिंग हिज स्लीपी आईज, और अपनी नींद से भरी आंखों को रगड़ने लगा। जमन आस्क्ड, जमन ने पूछा, about the Najab's whereabouts, कि तुम्हारा बेटा नजब कहाँ है। तो जमन ने आफ्ताब से पूछा कि तुम्हारा बेटा जो ज-, नजब है वो है कहाँ। तो देखो आफ्ताब क्या कहता है, the boy was been sulking of late, जो लड़का था वो काफ़ी देर तक नाराज रहा, but he should be around, लेकिन वो यहीं होना चाहिए। जो नजब था वो फातिमा के घर से जल्दी नहीं आना चाहता था, लेकिन उसे आना पड़ा, वो थोड़ा नाराज़ था, लेकिन उसने कहा कि वो वहीं होगा। एनीवे खैर, what business is it of yours, इससे तुम्हें क्या लेना देना है कि मेरा बेटा कहाँ है या कहाँ नहीं है। द ओल्ड मैन, वो जो बूढ़ा आदमी था, did not hide his irritation, उसने अपने चिड़चिड़ाहट बिल्कुल भी नहीं छिपाई। उसने कहा कि तेरे को मतलब क्या है, मेरा बेटा कहीं पर भी हो। तो जमन देखो क्या कहता है, who are you trying to fool, तुम किसे मूर्ख बनाने की सोच रहे हो। आफ्ताब मियाँ, हे आफ्ताब मियाँ, आस्क्ड द स्मगलर, उस तस्कर ने कहा, जमन को तस्कर कहा गया है यहाँ पे। वो उस आफ्ताब से पूछता है कि तुम किसे मूर्ख बना रहे हो। डोंट यू नो, क्या तुम्हें नहीं पता, that Allah Rakha is also missing, कि हमारा ऊँट जो अल्लाह रखा है वो भी गायब है। तो नजब भी गायब है और साथ में उनका जो ऊँट है अल्लाह रखा वो भी क्या है, गायब। अब गायब होने का क्या मतलब है? इन दीज डेज, इन दिनों, विलेजेस वो गांव, बॉर्डर जो कि बॉर्डर पर थे, द पैटर्न ऑफ लाइफ वहाँ का जो जीवन था, तरीका था, वाज सच वो ऐसा था, that if a man was absent, कि यदि कोई आदमी वहाँ पर नहीं होता था, अलोंग विद his camel, उसके ऊँट के साथ, it was taken for granted, ये निश्चित रूप से मान लिया जाता था, that he had made a for a cross, कि वो जाली तरीके से चला गया है, पार कर गया है द डेजर्ट, उस रेगिस्तान को, इनटू द पाकिस्तान, और कहाँ चला गया, पाकिस्तान में। तो उस बॉर्डर के आसपास के जो गांव थे वहाँ पर यदि कोई आदमी नहीं होता था अपने ऊँट के साथ, तो सामान्यतः यह माना जाता था कि वो व्यक्ति वहाँ से क्या हो गया है, बॉर्डर क्रॉस करके क्या हो गया है, पाकिस्तान में घुस गया है या चला गया है। Aftab went into the mud enclosure, जो आफ्ताब था वो मिट्टी से बने हुए घरौंदे की तरफ गया, where his camel was kept, जहाँ पर उसका ऊँट रखा जाता था, एंड फाउंड it empty, और उसे उसने क्या पाया, खाली। तो एक बाड़ा था पीछे की तरफ, वहाँ जाता है अपने ऊँट को देखने के लिए, लेकिन वो जगह बिल्कुल कैसी थी, खाली थी। His heart सैंक, वह बहुत ज़्यादा दुखी हो गया, उदास हो गया, उसका हृदय डूब गया। He ran into the house, वो घर में अंदर गया, टू सी, यह देखने के लिए, if the bundles of tendu, कि क्या तेंदू के जो पत्ते हैं उनका जो बंडल था, ही हैड ब्रॉट, जो वो लेकर आया था, खरीद गया, खरीद कर लाया था, had been taken by the boy, क्या उसे उसका बेटा लेकर गया है या नहीं गया। तो घर में भी गया ये देखने के लिए कि जो तेंदू के पत्ते थे क्या वो उनको भी लेकर गया है या नहीं गया, क्योंकि वो वहाँ गया होगा तो शायद व्यापार के लिए गया होगा, तो क्या वो पत्ते भी लेकर गया है। Of the oh the fool, अरे देखो कितना मूर्ख है, द सन ऑफ फूल, वो तो मूर्ख का बेटा है। एक्सक्लेम्ड आफ्ताब, आफ्ताब चिल्लाते हुए बोला, ऑलमोस्ट सैकिंग विद फ्यूरी, और उसे बहुत ज़्यादा क्या आ गया, गुस्सा। तो आफ्ताब को गुस्सा आ गया, वो कहता है कि कितना बड़ा मूर्ख है, आप जो तेंदू के पत्ते हैं वो भी अपने साथ नहीं ले गया। He has forgotten to take, अरे वो तो भूल गया ले जाना, द लीफ विद हिम, उन पत्तों को भी अपने साथ। तो वो वहाँ फालतू में ही क्यों गया है, यदि व्यापार करने के लिए गया है तो कम से कम तेंदू के पत्ते तो लेकर जाता। Who are you trying to fool, अरे तुम किसे मूर्ख बनाने की कोशिश कर रहे हो, विद ऑल दिस ड्रामा, ऐसे नाटक से। कॉल्ड आउट जमन, जमन कहने लगा, who was still standing at the door, जो अभी भी दरवाजे पर खड़ा था। जमन ने कहा कि ये नाटक क्या कर रहे हो, तुम्हारा बेटा कहाँ है, कहाँ है, क्या ढूंढ रहे हो, किसे मूर्ख बना रहे हो। दिस सन ऑफ योर्स, तुम्हारा जो बेटा है, इज नॉट एन इनोसेंट, वो निर्दोष नहीं है, एज द वर्ल्ड बिलीव, जैसा कि संसार मानता है, जैसा कि लोग समझते हैं तुम्हारा बेटा भोला है, वो भोला नहीं है, फिर क्या है वो, ही इज ए पिग, अरे वो क्या है, एक सुअर है, and son of the pig, और वो एक सुअर की औलाद है। तो उसने नजब को गाली देते हुए कहा कि वो एक सुअर है और साथ में उसे ये भी कहा कि वो एक सुअर का बेटा है। इसका मतलब उसने आफ्ताब को भी क्या कर दिया, सुअर बता दिया। There was no limit to the chagrin, ऐसे जो खीज थी, जो गुस्सा था, उसका कोई सीमा नहीं रही। जमन वाज द चीफ, जमन वही व्यक्ति था, द मैन वह व्यक्ति, who kept the rangers across happy, जो कि सीमा पर रहने वाले जो रेंजर्स होते हैं, जो सुरक्षाकर्मी होते हैं, उनको क्या रखता था, खुश रखता था। तो यदि किसी व्यक्ति को पाकिस्तान में प्रवेश करना है तो वहाँ के जो सीमा पर जो रेंजर्स होते थे उनको खुश करने का काम किसका था, जमन का था। वही इस बारे में सारी देखरेख करता था। एनीवन क्रॉसिंग द रन, यदि कोई व्यक्ति रन के रेगिस्तान को पार करे, विदाउट his support, उसके सहायता के बिना, was running the gauntlet with the law, वो क्या करेगा, अपने आप में उस वहाँ के शासन को या फिर वहाँ के कानून को क्या देगा, चुनौती देगा। तो यदि कोई व्यक्ति वहाँ पे बॉर्डर क्रॉस करता था तो अक्सर वो जमन की सहायता से ही करता था। यदि उसकी सहायता किसी ने नहीं ली है तो इसका मतलब वो कानून का भागीदार होने वाला है, उसे सजा मिलने वाली है। एंड हियर, और यहाँ, this fledgling had blundered in, और यहाँ तो वो चिड़िया का बच्चा जाकर घुस गया है, चला गया है, विदाउट सच मच ए वर्ड, बिना कोई शब्द कहे, टू हिम उसे, और सलाम या फिर उसे सलाम किए बगैर वो चला गया, और ए हंड्रेड रुपी नोट, और एक हंड्रेड रुपी नोट जो लोग उसे देते थे वो नहीं दिया। तो यहाँ जमन कह रहा है कि अक्सर लोग जब उसकी बात को रेंजर्स के थ्रू यदि वहाँ जाते थे पाकिस्तान में तो उससे मशवरा करते थे, सलाम करते थे, नमस्कार करते थे, एक सौ रुपये उसे देकर जाते थे उनकी सुरक्षा के लिए। लेकिन ये जो नजब है वो तो क्या हो गया है, बिना एक शब्द कहे और बिना कुछ दिए वहाँ से क्या हो गया है, चला गया है, ऐसा वो जमन कहता है। May Allah bring him safely out of this, भगवान करे, भगवान उसे सुरक्षित हमारे घर पर वापस लाए। Said the old rogue piously, उस बूढ़े दुष्ट आदमी जमन ने क्या किया, धार्मिक रूप से भगवान से इच्छा करते हुए ऐसा कहा। हालांकि वो दुष्ट है, उसका कहने का मतलब अलग ही है। He means just the opposite, हालांकि उसके कहने का जो भाव है वो बिल्कुल अलग है, उसका मन अलग है जबकि उसके शब्द अलग हैं। थॉट आफ्ताब, आफ्ताब ने ऐसा सोचा। आफ्ताब को पता था कि ये लड़का, ये जो ज-, अ, जमन है वो मेरे बेटे के प्रति कुछ गलत भाव रखता है, लेकिन दिखावे के लिए ऐसी बातें वो कर रहा है।
Nothing would please him more than to see, अरे ऐसा कोई भी चीज़ उसे प्रसन्नता नहीं देगी ये देखने के अलावा, नजब रिटर्न्ड, कि रजब नजब लौट कर आए into the carrion with vultures hovering around, मरा हुआ और जिसके ऊपर गिद्ध क्या करें, फेरी लगा रहे हो या उसके मांस को काट काट कर खा रहे हो। आफ्ताब कह रहा है कि उस जमन के कहने का तात्पर्य यह है, वो वास्तव में ये सोचता है कि वो जो नजब है वो वही मर जाए और वहाँ पर क्या करे, उसकी लाश को जो कौवे हैं, जो गिद्ध हैं, वो क्या करे, नोच नोच कर खाए। ऐसा जमन क्या करता है, सोचता है। डोंट वरी जमन, हे जमन तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Allah will see him through, भगवान उसकी सहायता करेंगे। He said testily and banged the door in the smuggler's face. उसने जोर देकर ये बात कही और उस स्मगलर तस्कर के मुंह पर क्या कर दिया, उस दरवाजे को मार दिया। मुंह पर दरवाजे को मारने का मतलब है उसके सामने ही दरवाज़ा उसने बंद कर दिया। तो जमन को वहां से जाने के लिए वो क्या कर देता है, दरवाज़ा बंद कर देता है। एज जमन स्टैग्ड ऑफ, जब जमन वहां से अकड़ता हुआ गया, Aftab went into brick, Aftab गया अंदर, द न्यूज़ यह सूचना देने के लिए, ऑफ their sons escape, उसके बेटे के वहां से चले जाने की, टू हिज वाइफ, अपनी पत्नी को। तो आफ्ताब अपने घर में जाता है अपनी पत्नी को ये बताने के लिए कि हमारा बेटा क्या हो गया है, रेगिस्तान पार करता हुआ पाकिस्तान में चला गया है। She would faint he thought, Aftab ने सोचा कि उसकी पत्नी ये सुनकर बेहोश हो जाएगी। ही फाउंड हर क्रॉचिंग, उसने देखा कि उसकी बेट उसकी जो बीवी थी वो तो उकड़ू बैठी थी, with her back against the mud wall, और अपनी पीठ उसने सटा रखी थी किसके, आ, मिट्टी की दीवार पे। तो उसकी बीवी वहां पर मिट्टी की दीवार से सटकर बैठी हुई थी, उकड़ू बैठी हुई थी। आफ्ताब जाकर अपनी पत्नी से कहता है, she did not even blink in surprise, अरे उसकी पत्नी ने तो आश्चर्य दिखाते हुए अपनी पलक भी नहीं झपकाई, वंस एक बार भी नहीं झपकाई। इसका मतलब क्या हुआ, she was deep deep in the conspiracy, कि वह उस षड्यंत्र में शामिल थी। कहाँ, कमर भर तक, इसका मतलब पूरी तरह से, पूरी तरह से वो जो योजना थी वो उस नजब और उसकी माँ की दोनों की बनाई हुई थी, अलोंग विद हर सन, जिसमें उसका बेटा भी साथ था, and never even breathed a word about it, और उसने उसके बारे में एक शब्द भी क्या नहीं किया, नहीं कहा। तो माँ को सब कुछ पता था, वो वहाँ बैठी थी और उसने एक शब्द भी नहीं कहा, उसने आश्चर्य बिल्कुल भी नहीं दिखाया।
His eyes fell on her bare arm और अचानक आफ्ताब की क्या होती है, नज़र पड़ती है अपनी पत्नी के खाली हाथ पर, नंगे हाथ पर। नंगे हाथ का मतलब ये हुआ कि उसकी पत्नी ने कुछ पहले पहन रखा था, लेकिन अब उसके हाथ में वो चीज़ नहीं थी। क्या पूछता है Aftab? Where is that gold bangle अरे वो सोने का कंगन कहाँ है? My father gave you जो मेरे पिता ने तुम्हें दिया था, वो मन, हे औरत बोल तो सही। अपनी पत्नी से कहा कि वो सोने का कंगन कहाँ है? तो उसकी पत्नी कहती है you need not worry तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Najab will return with cloves जो नजब है वो क्या करेगा? लौंग के साथ क्या करेगा? वापस लौट कर आएगा। तो वो लौंग का व्यापार करने गया है, वो जल्दी ही क्या करेगा? वापस आएगा। The long striding अल्लाह रखा, वो अल्लाह रखा जिसके लंबे पैर थे, लंबे डग थे केप्ट ए ब्रिस्क पैस, उसने एक तीव्र गति से चलना जारी रखा। अल्लाह रखा बहुत तेज़ी से चलता रहा। ए स्ट्रॉन्ग साउथ विंड, एक मजबूत दक्षिणी हवा, drove the tang of Coree Creek, वो उस कोरी दर्रे की गंध को लेकर गई, hack into Najab's nostrils, Najab के नथुनों तक। तो वहाँ से एक हवा आई और वहाँ पे एक कोरी नाम का दर्रा था, वहाँ की जो गंध है वो नजब को क्या होती है, महसूस होती है, नजब के नाकों तक पहुँच जाती है। ही फॉलोड द स्टार्स, वह तारों का पीछे कर, पीछा करने लगा। The Milky Way, the Milky Way वो आकाशगंगा, फ्लैग्ड विद माइका जो कि चमक रही थी अभ्रक के समान। The Great Bear shambling towards the north, और वो ग्रेट बियर भालू की आकृति का जो एक नक्षत्र था वो अपना पैर घसीटता हुआ उत्तर की तरफ क्या हो रहा था, जा रहा था। इसका तात्पर्य जो नजब है वो तारों की दिशा को निर्धारित करते हुए क्या कर रहा है, अपनी यात्रा को आगे बढ़ा रहा है। बिफोर द डॉन, और उषा काल के पहले, he had reached his destination, वह पहुंच चुका था अपने गंतव्य तक। तो अपने गंतव्य तक वह उषा काल से पहले, सूर्योदय से पहले ही क्या हो गया, पहुंच गया। ए सैंडी एलिवेशन, एक मिट्टी का उभार, पैलिसेडेड जो कि घिरा हुआ था, with the bones of dead animals, मरे हुए जानवरों की हड्डियों से, टोल्ड हिम उसे बता रहा था, that he had arrived at at Sarbela, कि वो सारबेला जगह पे क्या हो गया है, पहुँच गया है। तो आगे जब वो बढ़ा तो उसे पता चला, उसे दिखा कि एक टीला सा उसे नजर आया जो कि मिट्टी से ढका हुआ था और साथ में जहाँ पर बहुत सारे जानवरों की हड्डियाँ पड़ी थी। तो उसको ये पक्का पता चल गया कि ये कौन सा स्थान है, सारबेला का स्थान है। Over twenty miles from Kala Dungar, और ये जो जगह थी सारबेला वो उस काला डूंगर के 20 मील दूरी पर थी, तो लगभग 30 किलोमीटर दूर पर थी।
He was already beyond the international boundary. अरे वो तो उस अंतर्राष्ट्रीय बाउंड्री से, बिल्कुल बाउंड्री से, सीमा से क्या हो चुका था, बाहर आ चुका था। Here he rested, यहाँ उसने इंतज़ार किया और वहाँ आकर वो क्या करता है, सारबेला में आकर इंतज़ार करता है, रेस्ट करता है, आराम करता है। ड्यूरिंग द डे लाइट, दिन के समय, मूवमेंट वाज इम्पॉसिबल, वहाँ से जाना असंभव था। उसने सोचा कि दिन में जाना यहाँ से क्या है, पार करना असंभव है। क्या है कारण? द इंडस रेंजर्स, क्योंकि सिंधु घाटी के या सिंध प्रांत के जो रेंजर हैं, would be looking from their bamboo watch towers, वो अपने बांस के बने हुए जो बुर्ज हैं, जो टावर हैं, उनके ऊपर से नज़र रखे हुए होंगे। तो उसने देखा कि सिंध के जो रेंजर होंगे वो अपने बम्बू के बुर्ज के ऊपर से या टावर के ऊपर से लोगों पर नज़र रख रहे होंगे कि कौन यहाँ से गुजर रहा है। एंड और इन द हीट, और उस गर्मी में एवरीथिंग बिकेम मिराज, प्रत्येक चीज़ एक मृग मरीचिका बन जाती है। मृग मरीचिका का तात्पर्य यहाँ यह है कि ऐसी एक चीज़ जिसके बारे में पता नहीं है लेकिन जो नज़र आती है, जो जैसी नज़र आती है जो वैसा नहीं होती है, एक मृग तृष्णा जिसे कहते हैं। A depression in the sand looked like a splash of water, और एक प्रकाश का जो अपवर्तन है जमीन के ऊपर, मिट्टी के ऊपर, वो ऐसा लगता है जैसे कि पानी वहाँ क्या कर रहा हो, धारा के रूप में बह रहा हो। कई बार हम देखते हैं रोड के ऊपर दूर देखते हैं तो हमें लगता है जैसे वहाँ पानी भरा हुआ है। रेगिस्तान में भी ऐसा ही लगता है, जब सूर्य के प्रकाश का परावर्तन होता है, अपवर्तन होता है, तो वहाँ वो मिट्टी पानी के समान क्या होती है, नज़र आती है। एफ्रैक एक अनूठा स्टंड बिना बोना जिसे आप कह सकते हैं। कैक्टस, कैक्टस एक पौधा होता है, gave the appearance of a grove, वो ऐसा नज़र आता था जैसे वहाँ पे कोई उद्यान हो। और रेगिस्तान में उगा हुआ जो कैक्टस जो पौधा है वो ऐसा नज़र आता है दूर से जैसे वहाँ क्या हो, कोई उद्यान हो, कोई बगीचा हो। And camel looked like a huge prehistoric animal, और जो कोई ऊँट है वो कोई प्राग ऐतिहासिक जानवर नज़र आता है, ऐसा जानवर जो बहुत करोड़ों सालों पहले रहता था। ऑन द मूव, जब वो क्या करता है, चलता है। तो एक छोटा सा जानवर भी उस समय उस रेगिस्तान में एक बहुत बड़ा और बहुत विशाल जानवर क्या होता है, प्रेग प्राग ऐतिहासिक जानवर की तरह क्या होता है, नजर आता है। एनी मोमेंट, कोई भी हलचल was sure to be noticed, निश्चित रूप से नजर आ जाएगी। थ्रू बाइनाकुलर्स, किसकी सहायता से, दूरबीन की सहायता से। और वहाँ कोई भी चल रहा होगा तो जो रेंजर्स वगैरह हैं अपने बुर्ज या टावर्स पर बैठकर दूरबीन से देख रहे हैं कि कोई व्यक्ति वहाँ पर नज़र तो नहीं आ रहा है, जा तो नहीं रहा है, और यदि वहाँ से गुजरा जाएगा तो निश्चित रूप से उनकी नज़र में आ जाएगा।
When the sun came up, जैसे ही सूर्य ऊपर उठा, Najab took his first drink, Najab ने अपनी पहली घूंट ली ऑफ वाटर पानी की, फ्रॉम his चागल, अपने चागल से। चागल क्या होता है आप देखते होंगे, कई बार लोग अपने साथ रखते हैं, एक बोतल मान लो आप, वैसे चमड़े का होता है वो, चमड़े का एक थैला सा होता है जिसमें लोग क्या करते हैं, पानी रखते हैं। तो उसमें से उसने एक घूंट भरी। एट नून और दोपहर में he had his first meal, उसने अपना पहला भोजन किया और भोजन में उसे क्या क्या मिला, ड्राई स्टेल ब्रेड, एक तो सूखी हुई और साथ में बासी रोटी विद अनियन, और उसके साथ उसने क्या खाया, प्याज खाया। तो प्याज और रोटी का उसने, प्याज और ब्रेड रोटी जो सूखी हुई थी उसका उसने भोजन किया। बाय नाउ, अब समय तक, इस समय तक थॉट्स अबाउट फातिमा, फातिमा के बारे में जो विचार थे, took a vice like a grip over him, उन्होंने एक दुष्ट गिरफ्त उसके ऊपर क्या कर ली, बना ली। तो फातिमा के जो विचार थे वो उसके ऊपर पूरी तरह से हावी हो गए। एन एंटायर नाइट, एक पूरी रात, ले बिटवीन देम, उनके बीच में पड़ी थी। ही थॉट, उसने सोचा कि अभी तक तो एक रात पड़ी है जब वो क्या करेगा, फातिमा से जाकर मिलेगा। एंड द डिस्टेंस, और वो जो दूरी थी, was less than ten miles, दस मील से भी कम थी। अब उसे दस मील भी नहीं चलना था मतलब, और वो क्या हो जाएगा, फातिमा के पास पहुँच जाएगा। द थॉट ऑफ इट, ऐसा ही विचार जो उसने किया, made him writhe even as the sun started, उसने उसे और भी ज़्यादा तड़पा दिया जब सूर्य शुरू हुआ, हीटिंग, मारने लगा, इट्स हैमर, अपने हथौड़े को, ऑन द एनविल, उस अरहन के ऊपर, ऑफ द डेजर्ट, जो किसका था, उस रेगिस्तान का। तो आपने देखा होगा जो गाड़िया लोहार होते हैं उनके पास लोहे को पीटने का एक हथौड़ा होता है और साथ में उस लोहे को जिस पर रखा जाता है पीटने के लिए उसे क्या कहा जाता है, अरहन। तो यहाँ पे लेखक ये कहना चाह रहे हैं कि जैसे ही सूर्य और तेजी से चमकने लगा और अपने हथौड़े को उस रेगिस्तान पर मारने लगा, मतलब और भी ज़्यादा तीव्र गर्मी वहाँ पड़ने लगी, तो जो नजब था वो अपने महबूबा की याद में, अपनी प्रेमिका की याद में क्या हो गया, और भी अधिक तड़पने लगा। A whiff of the tangy south wind, और एक झोंका उस तीखी सी दक्षिणी हवा का, कॉट his नॉस्टेंस अगेन, उसके नथुनों पर वापस क्या हुआ, आकर टकराया। तो एक तीखी सी जो हवा थी झोंके की, वो क्या हुई, उसके चेहरे पर वापस आई। बट दिस टाइम, लेकिन इस बार, इट ब्रॉट विद इट, अपने साथ वो लेकर आई, thin tapped veil of cloud, अपने साथ एक आधा सा ढका हुआ चितकबरा सा क्या, बादल, पैस्ड ऑफ विच ले ओवरलैपिंग, और जिसके जो किनारे थे वो घिरते हुए आ रहे थे, लाइक फ्लैश स्केल्स, जैसे वो क्या हों, किसी मछली के शल्क हों। तो एक बादल लहराता सा हुआ आगे बढ़ा, उसे नजर आया जैसे उस बादल के ऊपर जो मछली होती है उसके शल्क जिस प्रकार से होते हैं, उस बादल के ऊपर ऐसे क्या थे, निशान बने हुए थे और वो बादल चितकबरा सा क्या हो रहा था, नज़र आ रहा था। विद इन एन आवर, एक घंटे में, दिस करुगेटेड क्लाउड, वह जो लहरदार जो बादल था, had covered a substantial portion of the sky, उसने लगभग पूरे आकाश के आवरण को क्या कर लिया, घेर लिया। और वो जो लहरदार चितकबरा सा जो बादल था, एक घंटे में तो इतना फैल गया कि सारे आकाश को ही उसने क्या कर लिया, ढक लिया। Looking for all the world, उस सारे संसार को देखते हुए यदि देखा जाए, like a stretch of wind rippled sand, अपने आप में उसने एक हवा से लहरदार जो भूमि होती है उसके रूप में क्या कर दिया, उसने सारे संसार को ढक लिया या नज़र उसे आने लगा। तो जिस प्रकार से वो बादल वहाँ पे लहराता सा हुआ आया, उसने सारे आकाश को घेर लिया और वहाँ की जो भूमि थी वो भी इसी प्रकार से लहरदार उसे क्या होने लगी, दिखने लगी। यस, हाँ, दिस वाज द टाइम, उसने सोचा कि यही तो अब समय है, यही तो अब समय है जब उसे क्या कर देना चाहिए, वहाँ से रवाना होने की शुरुआत कर देनी चाहिए। ही गोट अप, वो उठा, and shook the sand from his turban, और अपनी पगड़ी से उसने क्या किया, सारी मिट्टी को झाड़ा, क्योंकि वो सो रहा था ज़मीन पर, मिट्टी जो लगी हुई थी पगड़ी पर उसने उसे झाड़ी। Even as he harnessed his camel, जब उसने अपने ऊँट को जोता, ही थॉट, उसने सोचा, दैट अल्लाह रखा, कि उसका ऊँट जो अल्लाह रखा था, वाज लुकिंग एट हिम, वो उसकी तरफ देख रहा था, क्यूजिकली, एक प्रश्नात्मक स्थिति में। और जब उसने अपने ऊँट को जोता तो उसे लगा जैसे उसका ऊँट अल्लाह रखा जो है वो उससे पूछ रहा है प्रश्न के रूप में कि अब आप क्या करने वाले हैं। क्या पूछ रहा है, एज इफ आस्किंग, जैसे कि उसका ऊँट पूछ रहा हो, what the hell he was up to, कि अब वो करने क्या वाला था। तो उसने अपने ऊँट को जोत लिया है वहाँ से रवाना होने के लिए। At one level of consciousness, अपनी चेतना के एक स्तर पर, ही न्यू, वो जान गया था, दैट दिस वाज मैडनेस, की अपने आप में क्या है, एक पागलपन है। तो एक तरह से तो उस नजब को ये पता था कि ऐसा करना, दिन के उजाले में जाना अपने आप में क्या है, एक पागलपन है। He knew of overworked camels, उसने ये भी देखा था कि ज़्यादा काम करने के कारण जो ऊँट होते हैं डाइंग ऑफ फैटिग्यू, थकान से क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। तो उसे ये भी पता था कि यदि ऊँट को ज़्यादा काम में वो लेगा तो वो थक जाएगा और मर जाएगा। Of the patrolling parties of BSF, उसे ये भी पता था कि, अ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो बीएसएफ होती है उसके जो लोग होते हैं, सैनिक होते हैं, वो वहाँ पर निरीक्षण करते रहते हैं।
वो वहाँ पर पेट्रोलिंग करते हैं, घूमते हैं। एंड इंडस रेंजर्स और सिंधु के जो, सिंध नदी के जो रेंजर्स हैं उनके बारे में भी उसे पता था। एंड द मिराज चेकर्ड, और साथ में उस मृग तृष्णा, रंग बिरंगी जो मृग तृष्णा थी उसके बारे में उसे पता था। Trackless waste of the desert, और उसे यह भी पता था कि वो जो रेगिस्तान है वो अनंत रूप से वीरान है, वहाँ पे कोई नहीं रहता है। तो ये कुछ बातें थी जो नजब पहले से जानता था। किस किस बारे में जानता था? वो ये जानता था कि यदि ऊँट को ज़्यादा काम मिलेगा तो वो थकावट से क्या हो जाएगा, मर जाएगा। उसने ये भी याद रखा कि बीएसएफ के लोग वहाँ पे पेट्रोलिंग करते हैं, ध्यान रखते हैं, इंडस रेंजर्स हैं वो भी वहाँ पर घूमते रहते हैं, और साथ में जो मृग तृष्णा के समान दिखने वाले जो दृश्य हैं उनके बारे में उसे पता था। और साथ में उसे यह भी पता था कि जो रेगिस्तान है वो ट्रैकलेस है, बिल्कुल कैसा है, वीरान है, जहाँ पे उसे कोई रास्ता क्या नहीं होगा, नज़र नहीं आएगा। But he succumbed to a rush of blood, लेकिन अचानक उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसका जो शरीर है वो लालिमा से युक्त हो गया है, रक्त की लालिमा। And the face of Fatima beckoned him, और जैसे उसे नजर आया कि उस फातिमा का जो चेहरा है वो उसे इशारा कर रहा था, लाइक ए मिराज, किसके समान, एक मृग मरीचिका के समान, एक स्वप्न के समान। उसे नजर आया, उसे लगा ऐसा कि जैसे फातिमा उसे क्या कर रही है, बुला रही है, उसे आवाज़ दे रही है या इशारा करके अपनी तरफ बुला रही है। Najab crossed the international boundary pillar number 1016, और नजब क्या करता है, अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा थी उसका पिलर नंबर, जो खंबा नंबर 166 था, उसे क्या कर जाता है, उसके पास से पार कर जाता है। ही न्यू, उसे पता था, the track he had to, वह रास्ता जो उसे लेना था या जिसके ऊपर उसे चलना था। बाइसेक्टिंग, जो कि काटता था, द टू पोस्ट, उन दो खंभों को, दो स्थितियों को, ऑफ द इंडस रेंजर्स, जो कि इंडस रेंजर्स की थी, एक जगतराई, एक तो था जगतराई का और दूसरा था वेनगुर का। तो उसने ये निश्चित कर रखा था कि जगतराई और वेनगुर के जो दो पोस्ट हैं, दो पिलर हैं, उनके बीच में से उसे क्या करना है, अपने रास्ते पर जाना है। But he strayed over so slightly, लेकिन वो तो उससे थोड़ा सा क्या हो गया, भटक गया। उसे उनके बीच में से जाना था लेकिन वो थोड़ा सा भटक गया, उसका जो रास्ता है वो चेंज हो गया। And from their watch tower, और अपने उस टावर से जो रेंजर्स थे उन लोगों ने, they saw through their binoculars, उन्होंने उसे क्या कर लिया, अपनी दूरबीन से क्या कर लिया, देख लिया। तो नजब ने कोशिश की कि वो वहाँ से बिना देखे निकल जाए, लेकिन उन बीएसएफ के जवानों ने और रेंजर जो थे सिंध के, उन्होंने उसे क्या कर लिया, बाइनाकुलर्स या फिर अपनी दूरबीन से क्या कर लिया, देख लिया। दिस स्लीक कैमल, उसका जो पतला सा ऊँट था, रैप्ड एंड डिस्टॉर्टेड, और जो बिल्कुल विकृत था और बिगड़ा हुआ था, बाई हीट ऑफ सीमर, उस विभाजन के कारण, उस बिगड़े हुए मिजाज के कारण, इनटू द लम्बरिंग लेवियथन, जो उस बड़े और समुद्री जानवर के समान क्या था, पड़ा हुआ था। लेखक कहते हैं कि वो जो रेगिस्तान था उसका मिजाज बिल्कुल बिगड़ा हुआ था और वो ऐसा लग रहा था जैसे वो क्या हो, कोई एक बहुत बड़ा समुद्री जानवर हो जो बहुत ही पतला है, विकृत है और साथ में क्या है, बहुत ज़्यादा ख़राब लग रहा है। उस ऊँट को ऐसा दिखाने के रूप में अंततः वो बाइनाकुलर से क्या कर लेते हैं, उसे देख लेते हैं। तो जो रेंजर्स हैं वो अपनी बाइनाकुलर से उसे देख लेते हैं, उसके ऊँट को जो बहुत पतला था और ऐसा लग रहा था जैसे एक बिगड़े हुए रूप में, एक बिगड़े हुए मिजाज के रूप में वो रेगिस्तान में क्या हो रहा हो, चल रहा हो। An Indian slipping into their territory, एक भारतीय व्यक्ति यदि उनके क्षेत्र में घुस जाए, विद तेंदू लीव, तेंदू के पत्तों के साथ, राइट अंडर their noses, उनके नाक के ठीक नीचे से, and that too without paying any hush money, और वो भी उनके मुंह भराई का पैसा दिए बगैर। मुंह भराई का पैसा दिया बगैर का मतलब है एक भ्रष्टाचार का पैसा जो उनको वहाँ से वहाँ गुजरने के लिए काम में आता है, इतना पैसा दिए बगैर यदि कोई वहाँ से गुजर जाए तो ये उनके लिए क्या था, एक ऐसी चीज़ थी जिसको वो कभी भी सहन नहीं करेंगे। They were not going to stand for it, अरे वो इस बात को कभी सहन नहीं करेंगे, आत्म अनुभूति नहीं करेंगे। Najab was in the trance now, events flashing past him. अब जो नजब था वो ऐसी बातों को महसूस करने लगता है, ऐसी घटनाओं को महसूस करने लगता है जो उसके पीछे कभी घटित हुई थी, like figures on a screen, और वो घटनाएं उसे ऐसे लगती है जैसे किसी पर्दे पर उसके सामने क्या हो रही हैं, चल रही है। तो अब उस नजब के साथ ऐसी घटनाएं घट रही हैं जो उसे ऐसी महसूस होती है जो उसके सामने किसी पर्दे पर पिक्चर हॉल में क्या हो रही है, दिखाई जा रही है। द माइल लॉन्ग चेस, उसे याद आया, उसे लगा कि उसने क्या कर लिया है, उसका, उसका उन रेंजर्स ने एक मील तक पीछा किया। द फायरिंग फ्रॉम बिहाइंड, और वो रेंजर्स उसके पीछे पीछे से गोली मारते रहे बार बार। The spent bullets flipping in the sand, और उनके द्वारा चलाई गई जो गोलियां थी वो जाकर सीधी धस रही थी किसके अंदर, उस मिट्टी के अंदर। And then the rising wind, और तब उसने अचानक देखा कि जो मिट्टी थी वो ऊपर उठी, and churned the dust into his eyes, और वो जो मिट्टी थी वो उड़कर उसकी आंखों में गिर गई। And then rose between the hunter and the hunted, और अचानक वो जो मिट्टी थी वो एक तूफान के रूप में आकर खड़ी हो गई किस किस के बीच में, उस शिकार के बीच में और शिकारी के बीच में। तो ये कुछ घटनाएं हैं कि एक मील तक उन रेंजर्स ने उसका पीछा किया, उसके ऊपर गोलियां मारी, लेकिन गोली उसको एक भी नहीं लगी, वो सारी गोलियां जाकर ज़मीन में धंस गई। और फिर एक अचानक मिट्टी का तूफान उठा, उसकी आंखों में भी मिट्टी गिरी, लेकिन वो मिट्टी का तूफान आकर खड़ा हो गया उस नजब के बीच में और उन हंटर्स के बीच में या रेंजर्स के बीच में।
When the dust settled half an hour later, जब ये मिट्टी का तूफान आधे घंटे के बाद में जब शांत हुआ, he was alone in the Rann, वो जो नजब था वो उस रेगिस्तान में बिल्कुल कैसा था, अकेला। तो इस प्रकार से नजब भारतीय बाउंड्री जो इंटरनेशनल बॉर्डर है उसे पार करके पाकिस्तान के सिंध इलाके में पहुंच जाता है। हालांकि रेंजर्स उसकी, उसका पीछा करते हैं, लेकिन वो बचने में कामयाब हो जाता है क्योंकि प्रकृति मिट्टी के तूफान ने उसकी क्या की, सहायता की, और वो वहाँ पर अंततः अकेला अपने आप को पाता है। तो ये आपके इस लेसन का सेकंड पार्ट है। कल इसके फाइनल पार्ट के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।